Hello everyone, welcome to letsrevise. आज की वीडियो में हम B.Ed1stsemester का जो आपका पेपर सेकंड होता है फ़िलॉसफी का, उसका जो आपका एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वेस्टर्न स्कूल्स ऑफ फिलॉसफी, वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये जो आपका टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके B.Ed1stsemester और थर्ड सेमेस्टर दोनों के ही पॉइंट ऑफ व्यू से। और अगर मैं कहूँ कि टीचिंग फील्ड में, तो टीचिंग फील्ड में आपको इस मतलब इस टॉपिक को तो आपको अच्छे से आना ही चाहिए, क्योंकि देखिए टीचिंग फील्ड में ये दो ही तीन टॉपिक्स हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं टीचिंग के एग्ज़ाम्स में, चाहे वो किसी भी टाइप का एग्ज़ाम हो। इवन अब आजकल जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर भी जब इंटरव्यू लिए जाते हैं या वहाँ पर जो रिटन टेस्ट लिए जाते हैं, वहाँ पे इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं। तो अगर आप टीचर बनने जा रहे हैं तो आपको इन सब के बारे में थोड़ी तो नॉलेज चाहिए ही होगी। तो इस जो, जो ये वाला टॉपिक है ना, ये आपको अच्छे से आना चाहिए। वैसे तो ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो मैं एक एक वीडियो में एक ही एक स्कूल को कवर करूँगी, वरना फिर वीडियो भी बहुत बड़ी हो जाएगी और आपको बिल्कुल भी समझने में भी इंटरेस्ट नहीं आएगा और समझ भी नहीं आएगा। इसीलिए हम एक एक वीडियो एक टॉपिक की, मतलब एक स्कूल के एक ही दिन डालेंगे और आप उससे उसको पढ़ लीजिएगा। अम, इसमें मेरा कोई बेनिफिट नहीं है, मैं आप अपना बेनिफिट बिना देखे हुए आप लोगों के लिए वीडियो बनाती हूँ। तो ये वीडियो आप पूरी ही देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर बीच-बीच में कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि ये स्कूल्स ऑफ फिलोसफी है, एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए हम ये सब बातें बाद में करते हैं, सबसे पहले हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अब हम समझ लेते हैं कि स्कूल ऑफ फिलॉसफी क्या होती है। तो ये देखिए आपके वेस्टर्न स्कूल ऑफ फिलॉसफी है और ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की हैं, जिसमें से आपकी idealism है, रियलिज्म है, नेचुरलिज्म है, प्रैग्मेटिज्म है और ह्यूमनिज्म है। ठीक है, ये इन फाइव में, आ, फाइव स्कूल्स में बटी हुई है। पांच स्कूल्स थे जिन्होंने अपनी अपनी फ़िलॉसफी दी, उनके अपने अपने फ़िलासफ़र थे, उन्होंने अपने अपने टाइप से जैसा उनका फ़िलासफ़ी रही होगी, जैसी उनकी थिंकिंग रही होगी, उन्होंने अपने अकॉर्डिंग करिकुलम, टीचिंग और इन सबको अपने अकॉर्डिंग से ही डिफ्रेंशिएट किया, बताया और उनको फॉलो भी किया। और आज अगर जो हम जो मतलब फ़िलासफ़ी या जो करिकुलम हम फॉलो कर रहे हैं आज के टाइम पे स्कूल में, वो यहीं से लिए गए हैं। किसी ना किसी से हम कुछ ना कुछ ले करके और एक पूरा करिकुलम रेडी करते हैं। तो ये आज की वीडियो में हम इन्हीं को समझेंगे। तो जो वीडियो में हम आज के, अम, स्कूल पढ़ेंगे वो हमारा है idealism.
Idealism, idealism को हम इंग्लिश में आदर्शवाद भी कहते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। स्टार्ट करते हैं। अगर इस वीडियो में आपको कोई भी कंफ्यूजन लगेगा या कोई भी डाउट होगा तो आप मुझसे वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा। Those who follow idealism they agree that this universe is created by God. मतलब कि जो भी लोग थे, जो भी फिलोसोफर थे, जो भी idealism को फॉलो करते थे, उनका ये मानना था कि ये जो यूनिवर्स है ये गॉड के द्वारा ही बनाया गया है। देखिए यहाँ पे मैंने जितना भी ये, आ, पीडीएफ रेडी कर रखा है, ये सारे आपके लिए नोट्स भी हैं, तो आप बहुत मतलब ऐसे स्मॉल स्मॉल मैंने इजी वे में पॉइंट्स बताए हैं जिससे कि आप लोग इसको क्या करेंगे बहुत इजीली से समझ सकते हैं। तो आप इसके पॉइंट्स को नोट डाउन भी कर लीजिएगा, आपके लिए एग्जाम में बहुत आसान होगा पढ़ना। Then next point है ओल्डेस्ट सिस्टम ऑफ फिलोसफी। ये एक फिलोसफी स्कूल जो थे हमारी, वो उसका सबसे पुराना सिस्टम था। उसके बाद इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ था? इसका ओरिजिन ग्रीक से हुआ था। प्रोफाउंडर इसके प्लेटो थे। प्लेटो को ही इनका फादर भी कहा जाता है। और यहाँ पे इन्होंने, अ, फोर हंड्रेड बी सी में एक बुक लिखी थी द रिपब्लिक, ठीक है, उसी में इन्होंने अपने जो, अ, फिलॉसफी थी उसको मेंशन किया था। आपसे एक डेफिनेशन पूछी जाती है, तो यहाँ पे एक डेफिनेशन है आपकी, idealism hold that ultimate reality is spiritual, ठीक है। Idealism को जो मानने वाले थे या जो भी idealism को फॉलो करते थे, उनका मतलब सबसे बड़ा ये मानना था कि जो हैं वो गॉड ही हैं, ठीक है, वो गॉड के आगे कुछ समझते ही नहीं थे, मतलब सर्व कुछ सर्वे सर्वा गॉड ही, और किसी चीज़ को वो नहीं मानते थे। ओनली वहाँ पे जो भी रियलिटी थी वो स्पिरिचुअल ही थी। अगर हम idealism की बात करें तो idealism आपका यहाँ पर आइडिया से बना हुआ है, ठीक है, आइडिया से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है ट्रू या फिर टेस्टिफाइड नॉलेज, ठीक है। I think यहाँ तक की बात आपको क्लियर हो गई होगी, इस स्लाइड में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। अगर आप idealism देखें तो आप समझ लीजिए आइडियल, और मोस्टली हमारे आइडियल हमारे गॉड ही होते हैं, तो खुद ही समझ लीजिए कि idealism मीन्स गॉड से रिलेटेड। तो मतलब सिंपली कि यहाँ पे idealism में जो भी बातें हो रही हैं वो स्पिरिचुअल वर्ड से हो रही हैं, गॉड से रिलेटेड हो रही हैं। यहाँ पे जो भी माना जाता है गॉड को ही माना जाता है। I hope ये जो मैंने लिंक बताया ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
अब हमने idealism का बहुत ही इजी वे में एक इंट्रो ले लिया। अब हम देखते हैं idealism के फॉलोअर्स कौन-कौन से थे। तो बहुत से ऐसे फिलोसोफर थे जिन्होंने idealism को फॉलो किया था, जिसमें से आपके सोक्रेट्स थे, M K Gandhi, Kant, Hegel and Swami Vivekananda. ठीक है, इसके अलावा आपके अरविंदो घोष भी थे, राधा कृष्णन भी थे, दयानंद सरस्वती, फ्रोबल, बहुत सारे थे यहाँ पर जिन्होंने कुछ आपके मतलब फॉरेन फिलोसोफर थे, कुछ आपके इंडियन फिलोसोफर थे। तो यहाँ पे मैंने जिनका नाम मेंशन कर रखा है ये आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट फिलोसोफर हैं। ठीक है, अब इसके बाद आपका जो इस यहाँ से मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट बनता है वो प्रिंसिपल्स से रिलेटेड होता है, मतलब क्या प्रिंसिपल्स थे। तो यहाँ पे है फर्स्ट आपका universe is created by by God. मैंने पहले ही बताया कि गॉड का है, मतलब जो भी है कि, आ, सब कुछ गॉड ही है। Then spiritual world is superior to material world. जो आपका मतलब नॉर्मल जो मटीरियल वर्ल्ड जो हम देख सकते हैं उस वर्ल्ड से ज़्यादा सुपीरियर इन्होंने स्पिरिचुअल वर्ल्ड को बताया है। मतलब जो मटीरियल वर्ल्ड है उसको इन्होंने कोई भी मतलब वैल्यू ही नहीं करी है यहाँ पर। Then man is the best creation of God. इस वाली जो आपकी स्कूल थी इन्हों-, इनका मानना था कि जो इंसान है वो भगवान की या जो गॉड की बनाए हुई बहुत सुंदर संरचना है। Then aim of human life is self realization. और यहाँ इनका ये भी मानना था कि जो इंसान का जीवन है, जो ह्यूमन का जीवन है, उसका एक लौता एम होता है खुद को जानना, खुद के बारे में समझना कि वो क्या है, क्या कर रहा है, क्या करना चाहता है। Also truth, goodness, beauty is essential for self realization. ठीक है, ट्रुथ सच्चाई, गुडनेस अच्छाई, ब्यूटी, ब्यूटी मतलब आपकी ये ऊपर की जो सुंदरता है इसके बारे में यहाँ पे बिल्कुल बात नहीं करी जा रही है, यहाँ पे आपकी इनर ब्यूटी की बात करी जा रही है। ठीक है, तो उससे रिलेटेड बात हो रही है। तो ये सब क्या है, एक एसेंशियल है सेल्फ रियलाइजेशन के लिए। देखिए आपको इन पॉइंट्स से देख करके ये बहुत लग रहा होगा कि मतलब बहुत ही इजी है। अगर आप बुक खोल के देखोगे ना आप बहुत कंफ्यूज हो जाओगे। तो यहाँ से पढ़ोगे तो आपको बहुत आराम से चीज़ें समझ में भी आ जाएंगी और कोई कन्फ्यूज़न भी नहीं रहेगा और आपको लगेगा अरे इतना छोटा सा टॉपिक तो है ये। Then according to idealism aim of education, अब अगर हम बात करें तो idealism जो थे उनके अकॉर्डिंग एजुकेशन का क्या एम था। Ultimate aim is to know about soul and God. अपने बारे में एंड गॉड के बारे में जानना ही यहाँ पर इसका एम है। देन डेवलप नेचुरल सेल्फ, मतलब जो आपका फिज़िकल एंड मेंटल डेवलपमेंट है उसको यहाँ पे हम डेवलप करने की बात करते हैं इस टाइप के एजुकेशन में। Then development of social self, मतलब जो हमारा सोशल है बाहरी, मतलब हमारे ग्रुप्स में कैसे हम वहाँ उसका डेवलपमेंट करते हैं। तो देन आपका कल्चरल, मॉरल एंड कैरेक्टर, ये सब हमारे सोसाइटी के अंदर आ जाता है, तो इसकी भी डेवलपमेंट पे वहाँ पर ध्यान दिया गया है। देन इंटेलेक्चुअल सेल्फ, मतलब रीजनिंग जो हमारे दिमाग से रिलेटेड होती है, रीजनिंग है आपकी, मैथ्स है, लैंग्वेज है, इन सब चीज़ों की बात यहाँ पर की जा रही है। Then realisation of truth, beauty and goodness, ये मैंने आपको पीछे ही बता दिया कि इसका एक एम और ये भी है कि आप अपने बारे में जानें, सच्चाई, अच्छाई और आपकी स-, जो इनर ब्यूटी है उसकी रियलाइजेशन भी यहाँ पे बहुत वैल्यूएबल है इस स्कूल में, इस फिलोसफी। देन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है करिकुलम ऑफ एजुकेशन, मतलब जो idealism के अकॉर्डिंग जो करिकुलम था एजुकेशन का वो कैसा होना चाहिए था। तो टीचर सेंटर्ड यहाँ पे जो करिकुलम था, मतलब वो टीचर सेंटर्ड होना था, होता है था। मतलब यहाँ बच्चों को, स्टूडेंट्स को ऐसी कोई ख़ास वैल्यू नहीं दी गई थी, जो भी करेगा वो टीचर ही करेगा। तो यहाँ पे जो करिकुलम था एजुकेशन का उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया, intellectual activities, moral activities and ethics. Intellectual activities में आपके ये माइंड से रिलेटेड मेंटल जो भी आपके, अ, थे उनको हम इंक्लूड करते हैं। जैसे आप मैथ्स ले लीजिए, language, literature, history and science, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके इंटेलेक्चुअल एक्टिविटीज़ में आ गए थे। देन हम बात करते हैं अगर मोरल में, तो ये सारे आपके सोसाइटी से रिलेटेड हो जाते हैं, थोड़ा मोरल वैल्यूज़ को हम इसमें सीखते हैं। तो फर्स्ट आपका था थियोलॉजी। थियोलॉजी का मतलब होता है यहाँ पे कि वो यहाँ पे आपको रिलीजन पढ़ाते थे। आपको तो पता ही है रिलीजन से रिलेटेड एजुकेश-, एजुकेशंस क्या होती है, तो आप जिस रिलीजन के हो उससे रिलेटेड आपको पता हो तभी तो आप गॉड को समझ पाएंगे ना। देन एथिक्स, ठीक है, एंड देन स्पिरिचुअल टॉपिक्स पे भी यहाँ पर स्टडी होती थी। देन एथिक्स की बात करें तो आर्ट एंड म्यूज़िक, तो ये तीन, अ, था आपका तीन पार्ट जिसमें आपका करिकुलम यहाँ पर डिवाइडेड था। अभी अब आप इसको बुक में देखोगे ना, आप बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए इसके ही नोट्स बना लो और इसी से प्रिपेयर कर लेना। देन हम बात करते हैं मेथड्स ऑफ टीचिंग की, तो they haven't adopted any specific method of teaching. आपकी बुक में थोड़ा कंफ्यूजिंग है, वहाँ पर कंफ्यूजन हो जाएगी। मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पर इन लोगों ने कोई भी एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक मेथड टीचिंग का नहीं अपनाया था। आप एक पर्टिकुलरली मेथड नहीं लिख के आइएगा।
They advocated many methods, ठीक है, बहुत सारे मेथड्स का इन्होंने यूज़ किया। Not a slave of particular method, किसी एक पर्टिकुलर मेथड को इन्होंने ये नहीं किया कि नहीं हम ये वाला ही करेंगे। जैसे आप नेचुरलिज्म में प्लेवे मेथड हो गया तो नहीं, यहाँ पे क्या था कि आप का इन्होंने सारे, बहुत सारे मेथड्स से टीचिंग करी। यहाँ पे कुछ ऐसे मेथड्स हैं जैसे आपका है, अगर हम बात करें कन्वर्सेशन मेथड जो आपका प्लेटो ने दिया था, then logical method Hegel का है, प्लेवे मेथड यहाँ पे था, फ्रोबेल का क्यू एंड ए मेथड है आपका, सोक्रेट्स का and inductive and deductive method भी यहाँ पर यूज़ हुआ। तो ये कुछ टीचिंग मेथड थे, इसके अलावा और भी थे लेकिन मैंने यहाँ पे फाइव ही लिखे हैं। फाइव ही आपके लिए सफिशिएंट भी हैं बताने के पर्पज़ से भी एंड, uh, लिखने के पर्पज़ से भी। Then हम डिसिप्लिन की बात करें तो यहाँ पर जो डिसिप्लिन था वो इनर डिसिप्लिन मतलब सेल्फ डिसिप्लिन की बात करी गई है। फ्रीडम शुड बी रिस्ट्रिक्टेड, किसी भी टाइप की फ्रीडम ऐसी नहीं थी, बच्चों को बहुत ही डिसिप्लिन में रहना था। Then internal control on human behaviour, जो भी ह्यूमन बिहेवियर है उसका उनका खुद पे कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी था, जिसके लिए ही यहाँ पे सेल्फ डिसिप्लिन की बात कही गई है। Then punishment will be given if the student does a wrong act, अगर किसी बच्चे ने कुछ गलत किया है तो उसको वहाँ पर पनिशमेंट दी जाएगी। And no reward will be given for the right activity, लेकिन अगर आपने कुछ सही किया है तो उसके लिए आपको कोई इनाम नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ आपके डिसिप्लिन से रिलेटेड पॉइंट थे। Then teacher role, role of teacher is superior and important. मैंने पहले भी बताया था कि टीचर का जो रोल था वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, सुपीरियर है। Helps in moral and moral and spiritual development, जो टीचर है वो स्टूडेंट्स के मोरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट में हेल्प करेगा। Then Indian idealism teachers considers as Tridev, जो इंडियन idealism थे ना वहाँ पे जो टीचर थे उनको त्रिदेव के रूप में कंसिडर किया जाता था। त्रिदेव मीन्स आपके then centre of education process, जो टीचर होता था वो सेंटर होता था पूरी एजुकेशन प्रोसेस का। यहाँ पे मैंने एक फ्रोबेल के द्वारा दी गई डेफिनेशन दी है, या बहुत उन्होंने जो लिखा है उसकी हम बात करते हैं। Teachers are just like a gardener who works in a garden in order to bring about the growth of plants. ठीक है, टीचर एक गार्डन का मतलब गार्डनर का काम करते हैं स्टूडेंट्स के लिए कि जो उनके स्टूडेंट्स हैं वो किस तरह ग्रो कर रहे हैं, और सारी ज़िम्मेदारी उनकी ही होती है। जैसे कि अगर आपका जो माली होता है वो जो भी अपने गार्डन में फूलों के साथ जो भी कर रहा है, वो जैसे भी उनकी देख रेख कर रहा है, जब कल को जो भी रिज़ल्ट होगा वो उनके ऊपर बेस होगा जैसा उन्होंने वर्क किया। तो सेम आपका टीचर्स के साथ भी होता है।
देन हम यहाँ बात करेंगे स्कूल्स की। स्कूल्स कैसे थे? तो school is the place where students get regular and effective education. मतलब जो तब जो उनके स्कूल्स थे वहाँ पे जो स्टूडेंट्स थे वो रेगुलर एजुकेशन पाते थे। Then ideal pleasing and joyful activities, जो एक्टिविटीज़ वहाँ पर की जाती थी वो उनके मतलब जो आइडियल थे उनको प्लीज़ करने वाली एंड जॉयफुल एक्टिविटीज़ होती थी। Proper guidance of teacher should be there. जो अब हम वहाँ पे जो था बहुत इंपॉर्टेंट सुपीरियर थे टीचर, तो उनकी प्रॉपर गाइडेंस होती थी जब वहाँ पे क्लासेस कंडक्ट होती थी तो। Then overall spiritual development of the student, वहाँ पर बेसिकली बहुत ही मतलब ज़्यादा मात्रा में स्पिरिचुअल डेवलपमेंट पे ध्यान दिया जाता था। देन डिसिप्लिनरी एनवायरनमेंट, अब डिसिप्लिन वहाँ पे बहुत हाई लेवल का था, तो जो एनवायरनमेंट था वो भी उनका डिसिप्लिनरी एनवायरनमेंट था। तो यहाँ पे ये वीडियो एंड होती है। अ, मैंने बहुत ही शॉर्ट शॉर्ट पॉइंट्स में पूरा ये टॉपिक समझा दिया, अदरवाइज़ ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। ये टॉपिक आपसे 16 मार्क्स में पूछा जा सकता है कि आपको स्कूल ऑफ philosophy की बात कर दी जाती है, वेस्टर्न स्कूल ऑफ philosophy की, और आपसे कहा जाता है कि एक पर्टिकुलर पे आप लिखिए उसके बारे में और उसके प्रिंसिपल्स या करिकुलम ऑफ एजुकेशन ये सब कुछ बताइए, तो आपको ये सब कुछ पता होना चाहिए। 16 मार्क्स का आपका आएगा, तो अगर आप प्रिपेयर करके रखते हैं तो आपके 16 मार्क्स कहीं नहीं जाएंगे। और बहुत ही ज़्यादा इजी वे में है ये, मतलब आ, मैंने मुझसे जितना इजी हो सका था मैंने उतना इजी किया। अगर आप पूरी वीडियो को देखे होंगे तो आपको पता चला होगा कि आपकी बुक से ब-, अ, मतलब डिफरेंट है और बहुत ही इजी वे में है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं नेचुरलिज्म को डिस्कस करूँगी।